नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपके लिए राजनीतिक गलियारे से बड़ी खबर है। आपको पता है कि लालू यादव जेल में हैं और रिम्स में उनका इलाज चल रहा है, लंबी बीमारी से जूझ रहे हैं। ऐसे में आरजेडी की चुनौती काफ़ी बढ़ी हुई है। हालांकि उनके बेटे तेजस्वी यादव पार्टी की कमान संभाले हुए हैं और वो अच्छा भी कर रहे हैं, लेकिन उनके बड़े भाई Tej Pratap ही उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती बने हुए हैं। Tej Pratap अलग राह अपनाए हुए हैं, वो पार्टी की कमान अपने हाथ में चाहते हैं, वो लालू यादव की तरह किंग मेकर की भूमिका निभाना चाहते हैं। वो बार बार दोहरा रहे हैं कि तेजस्वी ही मुख्यमंत्री होगा, लेकिन वो किंग मेकर बनना चाहते हैं, पार्टी की कमान अपने हाथ में चाहते हैं। लेकिन ऐसा अभी संभव हो नहीं पाया है। तेजस्वी यादव चूंकि पार्टी को बहुत सलीके से चला रहे हैं और पार्टी ने भी उनको अपना नेता मान लिया है लालू यादव की जगह। ऐसे में तेजस्वी से पार्टी की कमान छीनकर Tej Pratap के हाथ में देना बहुत आसान बात नहीं है। चुनाव का वक्त है, ऐसे में कोई रिस्क भी लालू यादव नहीं ले सकते। तो लालू यादव के लिए सबसे बड़ी चुनौती थी कि दोनों बेटों को कैसे चुनाव के पहले एक साथ किया जाए। इस बीच खबर आई कि Tej Pratap अपने पिता की रिहाई के लिए जेपी मूवमेंट की तर्ज पर LP मूवमेंट चलाने वाले हैं, यानी अपने पिता की रिहाई के लिए आंदोलन चलाएंगे। जिस तरह से जेपी ने आंदोलन चलाया था इंदिरा गांधी को हटाने के लिए, उसी तरह से LP मूवमेंट चलाएंगे लालू यादव को जेल से आज़ाद कराने के लिए। ये मूवमेंट 20 तारीख से ही शुरू होना था, लेकिन उसके पहले ही लालू यादव ने दोनों भाइयों को साथ बिठाया, उन्हें समझाया और Tej Pratap से कसम ले ली है कि आपको LP मूवमेंट शुरू करना है तो अपने भाई तेजस्वी को साथ रखना है, यानी दोनों भाई साथ मिलकर उनको उनकी रिहाई के लिए आंदोलन करेंगे। तो अब जब संकल्प ले लिया है Tej Pratap ने पिता के सामने, तो अब वो पीछे नहीं हट सकते, क्योंकि Tej Pratap भी काफ़ी भावुक हैं, इमोशनल हैं और इमोशन में ही ऐसे बड़े-बड़े फैसले लेते रहते हैं जिससे उनकी पार्टी की परेशानी भी बढ़ती रहती है, परिवार का संकट भी बढ़ता रहता है। लेकिन लालू यादव ने अच्छा तरीका अपनाया है और अपने बेटे Tej Pratap की जो कमजोरी थी उसे ही अपनी ताकत बना दिया है, उसी को इस्तेमाल करके दोनों भाइयों को साथ कर दिया है। 20 तारीख को LP मूवमेंट शुरू करने वाले थे Tej Pratap, लेकिन उन्होंने टाल दिया और कहा कि तेजस्वी मौजूद नहीं थे, इसलिए इस मूवमेंट को टाल दिया गया है। तो जाहिर है कि अब दोनों भाई एक साथ नजर आएंगे। बहाना चाहें लालू को जेल से मुक्ति दिलाने की हो, लेकिन इसी बहाने दोनों भाई एक साथ खड़े नजर आएंगे, आंदोलन करते नजर आएंगे। तो पार्टी के नेताओं का जो संकट था दोनों भाइयों के आपस की टकराहट की वजह से, वो अब टल गया है। पार्टी के नेता बहुत राहत महसूस कर रहे हैं। उनका कहना है कि उनके लिए मुश्किल ये थी कि वो किसके साथ खड़े हों। दोनों ही लालू यादव के बेटे हैं, एक बड़े बेटे हैं Tej Pratap तो दूसरे तेजस्वी यादव हैं। तेजस्वी यादव के हाथ में पार्टी की कमान है तो बड़े बेटे Tej Pratap हैं। तो किसी को भी नज़रअंदाज करना उनके लिए मुश्किल हो रहा था और किसी के साथ खुलकर खड़े होना भी मुश्किल का काम था। तो उनको डर रहता था कि Tej Pratap के साथ खड़े होंगे तो Tejaswi के निशाने पर आ जाएंगे, Tejaswi के साथ खड़े नजर आएंगे तो Tej Pratap निशाना साधेंगे। ऐसे में वो पसोपेश में थे। लेकिन अब जब lalu yadav ने दोनों भाइयों को LP मूवमेंट के बहाने एक साथ खड़ा कर दिया है तो पार्टी का संकट भी टल गया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है, विपक्ष तो तंज कर रहा है कि आखिर ये एकता कब तक बनी रहेगी, क्योंकि दोनों भाइयों के बीच पावर गेम की लड़ाई है। दरअसल Tej Pratap चाहते हैं कि वो किंग मेकर की भूमिका में रहें। वो कह रहे हैं बार बार कि हम Tejaswi को ही सीएम बनाएंगे, यानी सीएम बनाने का श्रेय वो खुद लेना चाहते हैं, पार्टी की कमान अपने हाथ में लेना चाहते हैं। लेकिन अभी तक पार्टी में Tejaswi की स्वीकार्यता सबसे ज़्यादा है, क्योंकि वो विरोधियों को जब जवाब देते हैं तो सबकी बोलती बंद हो जाती है। और राष्ट्रीय स्तर पर भी विपक्ष अब मानकर चल रहा है कि lalu yadav की जगह Tejaswi ले चुके हैं। Tejaswi यादव की स्वीकार्यता विपक्ष के नेता के रूप में भी बढ़ गई है। तो ऐसे में चुनाव के ठीक पहले कोई बड़ा फैसला lalu yadav ले नहीं सकते, Tejaswi यादव के हाथ में ही पार्टी की कमान रहेगी। लेकिन दोनों भाइयों को lalu yadav ने समझा दिया है कि पार्टी के लिए आप काम करो, पार्टी की असली कमान तो lalu yadav के हाथ में ही रहेगी। lalu yadav भले जेल में हैं, लेकिन आज भी उनके हाथ में ही पार्टी की कमान है और सभी घटक दलों के नेताओं को सीटों के बंटवारे के लिए रिम्स में ही हाजिरी लगानी पड़ रही है। तो lalu yadav के बिना तो पार्टी में कुछ होना नहीं है। दोनों बेटों की जिम्मेवारी है कि ये पार्टी को आगे बढ़ाएं, आपसी विवाद को भूलकर चुनाव में विरोधियों को धूल चटाएं। तो अब ये उम्मीद कर सकते हैं कि lalu yadav ने जो Tej Pratap के भावना भावना का इस्तेमाल करते हुए, क्योंकि Tej Pratap बहुत भावुक हैं और भावुक होकर ही ऐसे ऐसे फैसले ले लेते हैं जिससे पार्टी और परिवार की परेशानी बढ़ जाती है, तो उसी भावुकता को हथियार बनाया है lalu yadav ने और उन, उनसे कसम दिला दी है कि आप जो LP मूवमेंट करेंगे उसमें Tejaswi को साथ रखेंगे। इसी बहाने दोनों भाई एक हो गए हैं। तो आपको बहुत जल्द दोनों भाई Tej Pratap Tejaswi जो बहुत दिनों से एक साथ नजर नहीं आए हैं, एक साथ आंदोलन करते नजर आएंगे अपने पिता की रिहाई को लेकर। तो ये काफी दिलचस्प खबर है और आरजेडी के समर्थकों के लिए, पार्टी के नेताओं के लिए बड़ी राहत वाली खबर है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।